आज से शुरू हो रही वर्ष 2020 की शारदीय नवरात्रि और इन नौ दिन माता के नौ स्वरूपों की आराधना की जाएगी। आज शारदीय नवरात्रि के प्रथम दिन पर भक्त माँ दुर्गा के प्रथम स्वरूप माँ शैलपुत्री की पूजा अर्चना कर रही हैं। ऐसी धार्मिक मान्यता है कि इन नौ दिनों माँ की पूजा अर्चना का विशेष महत्व होता है और इन दिनों पूजन करने से विशेष फल मिलता है। माँ शैलपुत्री की पूजा अर्चना करने से चंद्र दोष दूर होता है। आज हम आपको प्रथम दिन की पूजा विधि बताते हैं। सुबह जल्दी उठकर स्नान करने के बाद पीले रंग के वस्त्र को धारण करें। माता रानी को पीला रंग बहुत पसंद है। सबसे पहले शैलपुत्री की तस्वीर या प्रतिमा को चौकी पर विराजमान करें। इसके बाद एक कलश स्थापित करें जिसके ऊपर नारियल और पान के पत्ते को रखकर एक स्वस्तिक बनाएं। फिर एक अखंड ज्योति जलाकर इस मंत्र का जाप करें। ओम ए ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ओम शैलपुत्री देव्यै नमः। इसके बाद माता रानी को सफ़ेद फूलों से बनी हुई माला अर्पित करें। माता रानी को भोग लगाएं और ध्यान रखें कि भोग सफ़ेद रंग का हो, जैसे खीर या मिठाई। फिर माता की कथा सुनाकर उनकी आरती कर लें। शाम को कपूर जलाकर हवन करें। आप इन मंत्रों का जाप भी कर सकते हैं। ओम शह शैलपुत्री देव्यै नमः। या देवी सर्वभूतेषु मां शैलपुत्री रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। ये वो मंत्र है जो माता शैलपुत्री को प्रसन्न करते हैं। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी News अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।